Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI exam तक में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITI COPA trade theory के जो है प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में। अगर आप भी आईटीआई का एग्ज़ाम देने वाले हैं कोपा ट्रेड से, तो आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप किसी भी टेक्निकल एग्ज़ाम जिसमें कोपा ट्रेड के जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं देने वाले हैं, तो भी आप सभी वीडियो को जो है देख सकते हैं। साथ ही साथ यह पेपर जो है सीटीआई एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो है आप सभी वीडियो को जो है लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर जो है कोपा ट्रेड की और भी वीडियो देखने के लिए जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप सभी और भी वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, हार्ड ड्राइव पर सभी डेटा को हटाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। यानी कि आप जो है सारे अपने कंप्यूटर के सिस्टम में सारा डेटा को जो है रिमूव करना चाहते हैं, तो उसकी उसके लिए आप क्या करेंगे। तो करेक्ट आंसर है आप जो है सिस्टम को फॉर्मेट कर देंगे, तो सारा आपका डेटा जो है यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, फैक्स मशीन में कौन से प्रिंटर का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। जो फैक्स की मशीन होती है इसमें जो है कौन सा प्रिंटर जो है उपयोग किया जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका है यहाँ पर थर्मल प्रिंटर का यूज किया जाता है। राइट आंसर है option number second, option number second यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कंप्यूटर में कौन सा पोर्ट जो है सॉकेट 25 पिन का उपयोग करता है। कौन सा पोर्ट होता है जिसमें जो है 25 पिन होते हैं। तो आपने देखा होगा यूएसबी पोर्ट में जो यहाँ पर ऐसा ऐसा बना होता है अंदर, वही जो है पिन होता है। तो पिन जो है किसमें 25 होते हैं। तो करेक्ट आंसर है पैरेलल पोर्ट में जो है 25, जो पिनों की संख्या होती है ये जो है 25 होती है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर इनपुट डिवाइस जो है कौन सा है। इनमें से जो है इनपुट डिवाइस पूछा गया है, तो कौन सा इनपुट डिवाइस है। तो देखिए यहाँ पर स्कैनर क्या है, इनपुट डिवाइस है। बाकी जो है प्लाटर, प्रिंटर, मॉनिटर ये सभी क्या है, आउटपुट डिवाइस है। तो पिन इनपुट डिवाइस की अदर बात करते हैं तो माउस क्या होता है, इनपुट डिवाइस होता है। कीबोर्ड क्या होता है, इनपुट डिवाइस होता है। तो इसके लिए अलावा जो है टच स्क्रीन ये भी क्या होता है, इनपुट डिवाइस होता है।
तो फ्रेंड अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए पांचवा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कौन सा प्रोटोकॉल नेटवर्क प्रिंटर को आईपी एड्रेस प्रदान करता है? तो कौन सा प्रोटोकॉल नेटवर्क होता है जो प्रिंटर को आईपी एड्रेस प्रदान करता है? तो ये कौन सा प्रोटोकॉल होता है? डीएचसीपी प्रोटोकॉल होता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी इसको जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एफटीपी क्या होता है? फाइल ट्रांसफ़र जो है प्रोटोकॉल होता है। फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल कौन सा होता है? एफटीपी होता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर जो है छठा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किस डिवाइस में टच पैड इनबिल्ट होते हैं, यानी कि टच पैड जो है किस में होता है? तो आपने देखा होगा लैपटॉप में जो है टच का ऑप्शन होता है, नीचे आप कीबोर्ड के ऊपर देखेंगे तो टच वाला ऑप्शन यहाँ पर छोटा सा बना होता है। तो टच का ऑप्शन जो है किस में होता है? लैपटॉप में होता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। सातवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कंप्यूटर गतिविधि का पर्यवेक्षक जो है किसे कहते हैं? कंप्यूटर की गतिविधि को जो है कंट्रोल कौन करता है? तो ये कौन कंट्रोल करता है? तो ये करता है ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आठवां क्या पूछा गया है, what is the resolution of U H D, यानी कि अल्ट्रा हाई क्वालिटी का जो एच डी होता है इसका जो है कितना मान होता है? आपने देखा होगा जो एच डी क्वालिटी होती है, एच डी जो आपने मोबाइल में देखी होगी बारह सौ अस्सी से सात सौ बीस होती है। और यहाँ पर अल्ट्रा एच डी जो पूछा गया है तो इसकी जो वैल्यू होती है छिहत्तर सौ अस्सी गुणे तिरालीस सौ बीस होती है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौवां पूछा गया है, ऑडियो सिस्टम में माइक्रोफोन सिंबल के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? ऑडियो सिस्टम में माइक्रोफोन जिसमें लगाना होता है उसका जो है रंग कैसा होता है? तो उसका रंग यहाँ पर जो है गुलाबी कलर का होता है। आप सभी यहाँ पर देख लीजिएगा अपने कंप्यूटर वाले सिस्टम में। क्वेश्चन नंबर दसवां यहाँ पर पूछा गया है, यूपीएस आउटपुट रेटिंग की माप इकाई क्या होती है? यूपीएस की जो आउटपुट रेटिंग होती है इसको जो है किसमें मापते हैं? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वोल्ट एम्पियर में इसको मापा जाता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला है यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कौन सी डिस्क एक वृत्ताकार डिस्क से मिलकर और पतली धातु से लेपित होती है? कौन सी डिस्क होती है जो वृत्ताकार डिस्क से मिलकर और पतली धातु से लेपित होती है? तो ये कौन सी डिस्क होती है? ऑप्टिकल डिस्क होती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड।
क्वेश्चन नंबर बारह है, what is the iOS. iOS क्या होता है? आईओएस क्या होता है? ये आईफोन का जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो जैसे कि एंड्रॉयड में आपने देखा होगा, आपके मोबाइल में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, उसे आईओएस क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो कि एप्पल कंपनी जितने भी सिस्टम आते हैं एप्पल कंपनी के, उसमें जो है ये आईओएस जो है लगा होता है। आईओएस क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर जो है तेरह नंबर का पूछा गया है, वेब ब्राउज़र कौन सा है? तो इनमें से वेब ब्राउज़र पूछा गया है। तो यहाँ पर आप सभी देखे होंगे गूगल क्रोम आपने चलाया होगा, तो गूगल क्रोम क्या है? ब्राउज़र है। इसके अलावा जो है ओपेरा, ओपेरा भी ब्राउज़र है। एक्सप्लोरर आपने चलाया होगा जो कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, what is the full form of D N S. D N S का जो है पूर्ण रूप पूछा गया है। तो डी एन एस का पूरा नाम होता है डोमेन नेम सिस्टम, इसका जो है पूरा नाम होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the server. Server क्या होता है? तो सर्वर जो है क्या होता है? एक कंप्यूटर का प्रोग्राम होता है, एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। सर्वर क्या होता है? कंप्यूटर का प्रोग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, ईमेल एड्रेस के दूसरे भाग का क्या नाम है? ईमेल एड्रेस के दूसरे भाग का जो है क्या नाम होता है? पहला भाग जो होता है ये क्या होता है? पहला भाग होता है यूजर नेम होता है। दूसरे भाग में क्या होता है? डोमेन नेम होता है। डोमेन नेम जैसे जी मेल डॉट कॉम तो जी मेल कंपनी का है, याहू डॉट कॉम तो ये क्या है? डोमेन नेम होता है। सत्रह है, H T M L document में पहला टैग क्या होता है? H T M L document में पहला टैग क्या है? तो ये है H T M L, option number third इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को रोकने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर देखिए, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को रोकने के लिए जो है ई एस सी कुंजी का यूज करते हैं। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एम एस वर्ड में कर्सर की वर्तमान तिथि को जो है कहाँ पर प्रदर्शित होती है? एम एस वर्ड में वर्तमान तिथि जो है ये कहाँ पर प्रदर्शित होती है? तो ये स्टेटस बार में दिखाई देती है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर बीस नंबर का क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर बीस पूछा गया है, रूट डायरेक्टरी के तहत निर्देशिकाओं को कैसे कैसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो इसे जो है सब डायरेक्टरी कहा जाता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर फर्स्ट करेक्ट आंसर है। टोटल यहाँ पर चालीस क्वेश्चन है, तो बीस क्वेश्चन आज के वीडियो में बता दिए गए हैं। अगर आप भी ऐसे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपनी राय यहाँ पर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.